दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों यूपी बोर्ड के आठवीं कक्षा की पुस्तक हमारा इतिहास और नागरिक जीवन के अध्याय आठ में आज प्रस्तुत है भारत में राष्ट्रवाद का उदय और विकास। इस अध्याय में हम मुख्य रूप से भारत में राष्ट्रीय भावना के उदय के कारण, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना, बंग भंग आंदोलन यानी बंगाल विभाजन आंदोलन, क्रांतिकारी आंदोलन और होम रूल आंदोलन के बारे में जानेंगे। ये वीडियो आठवीं कक्षा के छात्रों के साथ प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए बहुत ही उपयोगी है। अध्याय के अंत में हम इससे संबंधित अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करेंगे जो आठवीं कक्षा के विद्यार्थियों के साथ अन्य अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। तो आइए शुरू करते हैं यूपी बोर्ड के आठवीं कक्षा की पुस्तक हमारा इतिहास और नागरिक जीवन का अध्याय आठ, भारत में राष्ट्रवाद का उदय और विकास। दोस्तों, आधुनिक भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन बुनियादी तौर पर विदेशी आधिपत्य की चुनौती के जवाब में उदित हुआ। भारत में जो राष्ट्रीय आंदोलन का प्रारंभ हुआ या शुरुआत हुआ, ये विदेशी आधिपत्य जो कि ब्रिटिशों द्वारा भारत पर अपना अधिकार किया गया था, उसकी चुनौती के प्रत्युत्तर में उदित हुआ और स्वयं ब्रिटिश शासन की परिस्थितियों ने भारतीय जनता में राष्ट्रीय भावना का विकास करने में सहायता दी। यानी ब्रिटिशों द्वारा किए जा रहे जो कार्य थे, ऐसे कार्य थे जिनसे भारतीय जनता के अंदर राष्ट्रीय भावना उदित हुई। राष्ट्रीय भावना के उदय के या विकास के प्रमुख कारण कौन-कौन से रहे, उनके बारे में जानना जरूरी है। तो सबसे पहला कारण भारत की राजनीतिक एकता है। दोस्तों, अंग्रेजी शासन में एक सी अधीनता, एक सी समस्याएं, एक से कानूनों ने भारत को एक सांचे में ढालना आरंभ किया और साम्राज्यवादी शक्तियों द्वारा देश में सांप्रदायिकता, क्षेत्रीय और भाषाई विरोध के बीज बोने के बावजूद अखिल भारतीय भावना पनपी और इसने वैचारिक और भावात्मक एकता को बढ़ावा दिया। हम जानते हैं कि ब्रिटिश शासन भारत में बहुत ही अत्याचारपूर्ण और अमानवीय था। भारतीयों पर तरह-तरह के प्रतिबंध और उन पर उनको कठोर यातनाएं दी गई, लेकिन भारत को राजनीतिक एकता के सूत्र में बांधने का कार्य ब्रिटिश शासन द्वारा निर्मित कानून थे, जिसके आधार पर पूरे भारत में एक तरह की शासन व्यवस्था अपनाई गई और इससे वैचारिक और भावनात्मक एकता को बल मिला, जो अप्रत्यक्ष रूप से भारतीयों को जोड़ने में मददगार साबित हुआ। दूसरा कारण तीव्र परिवहन था। तो वास्तव में प्रशासनिक सुविधाएं, सैनिक रक्षा के उद्देश्य, आर्थिक व्यापार और व्यापारिक शोषण की बातों को ध्यान में रखते हुए परिवहन के तीव्र साधनों की योजनाएँ बनी। परिवहन के साधनों का विकास इसलिए किया गया ताकि प्रशासनिक सुविधा बनी रहे, सैनिकों की रक्षा का उद्देश्य बना रहे, कहीं पर विद्रोह हो तो सेना तुरंत पहुँच जाए, सूचनाओं का आदान प्रदान हो जाए, पक्के मार्गों का एक जाल बिछ गया। इससे प्रांत एक दूसरे से, गांव बड़े बड़े नगरों से जुड़े और देश को एकता में बांधने वाला सबसे बड़ा साधन रेल थी, जिससे कम समय में जो है अधिक लंबी यात्रा करना संभव था। इसके अलावा राष्ट्रीय भावना के विकास में डाक और संचार व्यवस्था भी महत्वपूर्ण थी। सन 1850 के बाद आरंभ हुई आधुनिक डाक व्यवस्था और बिजली के तार ने देश को एक करने में सहायता दी। यहाँ ये जानना जरूरी है कि डाक और संचार व्यवस्था ब्रिटिशों ने अपने उपयोग के लिए बनाई थी, लेकिन इसका कहीं न कहीं भारतीयों पर इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ा और उन्हें एक दूसरे से जुड़ने में मदद मिली। अंतर्देशीय पत्र, समाचार पत्र, पार्सलों को कम दर में भेजने की व्यवस्था ने देश के सामाजिक, शैक्षणिक, बौद्धिक और राजनीतिक जीवन में एक परिवर्तन ला दिया। डाकखानों के द्वारा राष्ट्रीय साहित्य पूरे देश में भेजा जा सकता था। संदेशों के शीघ्रातिशीघ्र भेजने में बिजली के तारों ने क्रांति ला दी और आधुनिक संचार साधनों से भारत के भिन्न भिन्न भागों में रहने वाले लोगों को एक दूसरे से संबंध बनाए रखने में सहायता मिली, जिससे राष्ट्रवाद को बढ़ावा मिले। तो ये सभी कारण भारत में राष्ट्रवाद के उदय के कारण थे और विकास के कारण थे। और एक नया वर्ग जो है, नया बुद्धिजीवी वर्ग पनपा, जो बहुत ही महत्वपूर्ण था। नए बुद्धिजीवी लोग प्राय कनिष्ठ प्रशासक, वकील, डॉक्टर, अध्यापक आदि थे। इनमें से कुछ लोग इंग्लैंड में शिक्षा प्राप्त कर चुके थे। उन्होंने वहाँ इन राजनीतिक संस्थाओं की व्यवस्था देखी थी। यहाँ लौटने पर उन्हें ये अनुभव हुआ कि उनके मौलिक अधिकार शून्य के बराबर हैं। वातावरण में दासता यानी गुलामी गुलामी है। अंग्रेजी पढ़े लिखे बुद्धिजीवी वर्ग ने अपने राजनीतिक अधिकारों से, जो कि वो पहले से परिचित थे, उन्हों उन्होंने अनुभव किया कि सन 1833 के चार्टर एक्ट और रानी विक्टोरिया की सन अठारह सौ अट्ठावन में की गई घोषणा में दिए गए वचनों के बावजूद ऊंचे ऊंचे पदों के द्वार भारतीयों के लिए बंद ही थे। यही लोग नवोदित राजनीतिक असंतोष का केंद्र बिंदु बने और भारतीय राजनीतिक संस्थाओं को नेतृत्व प्रदान किया। तो इन सभी राष्ट्रीय भावना के विकास के कारकों के साथ जो नया बुद्धिजीवी वर्ग था, उसके उदय ने भी भारत में राष्ट्रवाद के उदय में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। साथ ही साथ अंग्रेजी भाषा, तो भारत के विभिन्न क्षेत्रों में स्थानीय बोलियों का प्रचलन है। विभिन्न भाषा भाषाई क्षेत्रों के मध्य अंग्रेजी ने एक संपर्क भाषा की भूमिका का निर्वहन किया, जिससे कश्मीर से दक्षिणी ध्रुव तक सभी क्षेत्रों के निवासी अपनी बात एक मंच पर रख सके। और दूसरी चीज़, भारतीय समाचार पत्र और साहित्य की भूमिका भी राष्ट्रीय भावना के विकास में बहुत ही महत्वपूर्ण थी, ये आपको याद रखना है। भारत में राष्ट्रीय भावना के विकास में भारतीय समाचार पत्रों और साहित्य की भूमिका रही।
और इनके द्वारा भारतीयों ने देशभक्ति की भावना का आधुनिक आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक विचारों का प्रचार किया और एक अखिल भारतीय चेतना जगाई। कहा जाता है कि साहित्य समाज का दर्पण होता है। साहित्य समाज में जो कुछ होता है उसको प्रतिबिंबित करता है और साहित्य में जो कुछ होता है उससे भी समाज चीज़ें ग्रहण करता है। तो इन राष्ट्रवादी समाचार पत्रों में संवाद कौमुदी, सोम प्रकाश, बंगदूत, केसरी, हिंदू और अमृत बाजार पत्रिका आदि प्रमुख हैं। और इसी प्रकार साहित्यिक रचनाओं में आनंद मठ, भारत दुर्दशा, गीतांजलि आदि ने राष्ट्रीय भावना जगाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसके अलावा अंग्रेज शासकों का नस्लीय दंभ। दोस्तों, भारत में जो राष्ट्रीय भावना के विकास का सबसे महत्वपूर्ण कारण ये था, अंग्रेज अपने को जातीय रूप से श्रेष्ठ मानते थे, इसका उन्हें अहंकार था और वो अन्य जातियों को निचले दर्जे का या दोयम दर्जे का मानते थे। भारतीय यूरोपीय लोगों के क्लबों में नहीं जा सकते थे, उन्हें गाड़ी के उस डिब्बे में यात्रा की अनुमति नहीं थी जिसमें यूरोपीय यात्री जा रहे हों। तो इस तरह का भेदभाव और जो जो वर्ताव था ब्रिटिशों का भारतीयों के प्रति, इस भावना ने भी भारत में राष्ट्रीय भावना के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। इसके अलावा आर्थिक राष्ट्रवाद देखिए तो अंग्रेजों की पक्षपातपूर्ण आर्थिक और राजस्व नीति की प्रतिक्रिया के रूप में भारत में राष्ट्रवाद का उदय हुआ। देखिए, उन्नीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में इंग्लैंड औद्योगिक क्रांति का नेता था, क्योंकि सबसे पहले औद्योगिक क्रांति इंग्लैंड में हुई और वस्तुओं का बड़े पैमाने पर अधिक मात्रा में उत्पादन शुरू किया गया, उत्पादन में मशीनों का प्रयोग किया गया और दोस्तों इंग्लैंड अपने सस्ते कच्चे माल और तैयार माल के लिए एक मंडी की तलाश में था। भारत की सभी आर्थिक नीतियाँ, चाहे कृषि, उद्योग, वित्त, शुल्क, विदेशी पूंजी निवेशन, विदेशी व्यापार, बैंक व्यवसाय, ये अंग्रेजी अर्थव्यवस्था को बनाए रखने के लिए गठित की गई। और जब कभी भी भारतीय विकास और अंग्रेजी हितों में टकराव होता था तो जो बलि होती थी सदैव भारतीय हितों की होती थी। और इस व्यवस्था का दादा भाई नौरोजी ने अपनी पुस्तक the poverty and un British rule in India में धन निष्कासन थियरी यानी ड्रेन जो है the theory of drain of wealth यानी धन निष्कासन सिद्धांत के रूप में उल्लेख किया है। तो ये सभी कारण जो थे ये भारत में जो है सम्मिलित रूप से देखा जाए तो ये राष्ट्रीय भावना के विकास के प्रमुख कारणों में रहे। एक और महत्वपूर्ण कारण रहा सन 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना। ये बहुत ही महत्वपूर्ण कारक है। सन 1885 से भारत के इतिहास में एक नया युग प्रारंभ हुआ और 1885 इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इसी वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नाम से एक अखिल भारतीय राजनीतिक संस्था का जन्म हुआ और इस राष्ट्रीय कांग्रेस की कुछ अवस्थाएँ हैं।
पहली अवस्था राष्ट्रीय कांग्रेस की 1885 से 1919 के पहले चरण में, ये स्थिति तब थी जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के ध्येय यानी उद्देश्य क्लियर नहीं थे, ये अस्पष्ट और संदिग्ध थे। ये आंदोलन केवल शिक्षित मध्यम वर्गीय बुद्धिजीवी वर्ग तक सीमित था, जो पश्चिमी उदारवादी और अतिवादी विचारधारा से प्रेरणा लेता था। राष्ट्रीय कांग्रेस का दूसरा चरण 1919 से उन्नीस के रूप में चला। कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की प्राप्ति के लिए महात्मा गांधी के नेतृत्व में एक विशेष भारतीय ढंग अहिंसात्मक असहयोग अपनाकर आंदोलन प्रारंभ किया और कांग्रेस के नेतृत्व में भारत को ब्रिटिश सत्ता से स्वतंत्रता मिली। दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, जिसको हम इंडियन नेशनल कांग्रेस कहते हैं, इसकी स्थापना में किसी भारतीय का नहीं बल्कि एक अंग्रेज सिविल सेवा के अधिकारी ए ओ ह्यूम, इनका पूरा नाम एलन ऑक्टेवियन ह्यूम था, इनका इनका नाम जो है इनकी भूमिका रही है। ये अवकाश प्राप्त सिविल सर्वेंट थे। वे उदारवादी अंग्रेज थे। कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में शामिल होने वाले प्रमुख भारतीय नेताओं में दादा भाई नौरोजी, काशीनाथ, फिरोज शाह मेहता, एस सुब्रमण्यम अय्यर, पी आनंद, गोपाल गणेश आगरकर और सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे। और व्योमेश चंद्र बनर्जी यानी डब्ल्यू सी बनर्जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष थे। ये बम्बई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में आयोजित हुआ था। यहाँ पर चित्र में कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन अठारह सौ पचासी के चित्र को आप देख सकते हैं। दोस्तों, कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में जो उद्देश्य घोषित हुए उनको देखिए कि देश के विभिन्न भागों के राजनीतिक और सामाजिक नेताओं को एकजुट करना भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन का उद्देश्य था। दूसरा उद्देश्य भारत में राष्ट्रीय एकता की भावना को विकसित करना, जो धीरे-धीरे अंग्रेजों की नीतियों और उनके कार्यों से भारतीय जनता में उत्पन्न हो रही थी, और राजनीतिक और सार्वजनिक प्रश्नों पर अपने विचार अभिव्यक्त करना। तो ये कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन के घोषित उद्देश्य थे। कांग्रेस के अधिवेशन में देश के हर वर्ग के लोगों की समस्याओं पर चर्चा होती थी, सरकारी नीतियों की आलोचना भी होती थी, सरकार को कैसी नीतियां अपनानी चाहिए इसके बारे में प्रस्ताव भी किए जाते थे। लेकिन कांग्रेस में भी दोस्तों विचारधाराओं में एकता नहीं थी। कांग्रेस में भी दो विचारधाराएं थीं, एक नरम या उदारवादी और दूसरा गरम या अतिवादी या उग्रवादी। नरम दल क्या था? तो कांग्रेस के वे नेता जो शांतिपूर्ण और वैधानिक ढंग से देश की आवश्यकताओं को पूरा करना चाहते थे वो उदारवादी कहलाए। उनका विश्वास था कि अगर जनमत को उभारा जाए, प्रार्थना पत्र, सभाओं, प्रस्ताव, भाषणों द्वारा जनता की मांग को शासन तक पहुंचाया जाए तो धीरे-धीरे एक-एक करके हमारी मांगों को पूरा कर देंगे। और उदारवादी या नरम दल के नेताओं में दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, मदन मोहन मालवीय, सच्चिदानंद सिन्हा आदि थे। और ये लोग, इन लोगों ने प्रार्थना पत्र, अनुनय विनय की नीति अपनाकर अंग्रेजों से अपनी बात मनवाने का प्रयास किया। दूसरा धड़ गरम दल था। 19वीं सदी के अंतिम वर्षों में राष्ट्रीय कांग्रेस या राष्ट्रीय आंदोलन में एक नई विचारधारा का उदय हुआ। इसमें मुख्य रूप से बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और बिपिन चंद्र पाल थे। ये गरम दल के या उग्र विचारधारा के थे। इन लोगों का मानना था कि अंग्रेज सरकार से केवल अनुनय विनय करके भारतीय अपने अधिकारों को नहीं प्राप्त कर सकते। इनकी मान्यता थी कि वे उग्र विरोध के बिना हमारी मांगें पूरी नहीं करेंगे। लोकमान्य तिलक ने स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और हम इसे लेकर रहेंगे का नारा देकर जनता में देश प्रेम की भावना भर दी। बंकिम चंद्र चटर्जी के गीत वंदे मातरम ने भारतवासियों में मातृभूमि के प्रति देश प्रेम की भावना जताई और लाल बाल पाल ये प्रमुख कांग्रेस के गरम दल के नेता थे। दोस्तों, नरम दल और गरम दल की भावना, विचार और तरीकों में आपको क्या अंतर दिखाई देता है? तो नरम दल अनुनय विनय और शांतिपूर्ण नीतियों के पक्षधर थे अपनी बातों के लिए, जबकि गरम दल गरम दल अब उग्र या क्रांतिकारी विचारधारा के लोग थे। दोस्तों, भारत में राष्ट्रीयता के उदय के या राष्ट्रीय भावना के विकास के कारणों में बंगाल विभाजन या बंग भंग आंदोलन भी बहुत ही महत्वपूर्ण रहा। यहाँ पर आप लॉर्ड कर्जन का चित्र देख रहे हैं। 1905 में तेजी से बढ़ते हुए राष्ट्रीय आंदोलन के प्रभाव को कम करने के लिए तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड कर्जन ने बंगाल को 1905 में दो भागों में विभाजित कर दिया। अंग्रेजों ने विभाजन का कारण बढ़िया प्रशासन या प्रशासनिक सुविधा प्रदान करना बताया, लेकिन वास्तविक कारण हिंदू और मुसलमान दोनों लोगों में फूट डालना था। ब्रिटिश सरकार ने बंगाल प्रेसिडेंसी यानी बंगाल प्रांत को दो हिस्सों में बांट दिया, एक पश्चिमी बंगाल जिसमें हिंदू अधिक थे और दूसरा पूर्वी बंगाल जिसमें मुसलमान अधिक थे। विभाजन के कारण सारे बंगाल में रोष की लहर दौड़ गई। विभिन्न स्थानों पर सभाएं और आंदोलन किए गए। नरम दल और गरम दल के नेताओं ने मिलकर इस आंदोलन को नेतृत्व दिया और इसी बीच 1906 में भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना हुई। भारतीय मुस्लिम लीग जो था, ये पहले मुस्लिम, जो मुस्लिमों के जो बड़े नेता थे वो कांग्रेस के सदस्य थे, लेकिन अब ये मुस्लिम लीग के नाम से एक मुस्लिम लोगों का एक नया संगठन बना और आगा खां ने इस संगठन की स्थापना, आगा खां सलीमुल्लाह खां ने मिलकर इसकी स्थापना की थी। दोस्तों, बंग भंग आंदोलन के साथ ही एक बहिष्कार और स्वदेशी आंदोलन भी चला। बंग भंग का विरोध करने के लिए भारतीयों ने अंग्रेजों से प्रार्थना करने के बजाय अपने बल पर स्वराज हासिल करने की भावना के लिए दो तरह के कार्यक्रम बनाए। इसमें एक था बहिष्कार और दूसरा स्वदेशी। बहिष्कार का मतलब बड़ी मात्रा में अंग्रेजी कपड़े, शक्कर और माल आदि का बहिष्कार, और दूसरा स्वदेशी यानी अपने देश के लोगों द्वारा बनाई गई चीज़ों का उपयोग। भारतीयों में स्वदेशी का विचार पनपने लगा। वे कहते हम अपने उद्योग लगाएंगे, अपने स्कूल कॉलेज खोलेंगे, गांव के लोगों के बीच काम करके उनकी समस्याएं दूर करेंगे।
हम अपनी अपनी पंचायत और कचहरी लगाएँगे, हम अपने विकास के लिए अंग्रेजों पर निर्भर नहीं रहेंगे और अपनी आत्मशक्ति बढ़ाएँगे, ये सभी स्वदेशी में शामिल था। तो बंग भंग आंदोलन और स्वदेशी तथा बहिष्कार नीतियाँ एक दूसरे से संबंधित थे। लोग ये क्यों सोचते थे कि बहिष्कार और स्वदेशी कार्यक्रमों से देश को स्वराज मिल पाएगा? तो आप जान लीजिए, बहिष्कार करने से जब अंग्रेजों द्वारा या ब्रिटिश माल का बहिष्कार किया जाएगा तो इससे उनकी अर्थव्यवस्था पर प्रभाव पड़ेगा और स्वदेशी कार्यक्रमों से देश जो है, देश के लोग अपने लोगों पर शासन करेंगे और अपने लोगों पर आत्मनिर्भरता बढ़ेगी, जिससे ब्रिटिशों का दबाव और उनका दमन कम होगा। साथ ही साथ दोस्तों देखिए, एक और लहर क्रांतिकारी आंदोलन की चल रही थी। बहुत से ऐसे क्रांतिकारी नेता थे जिन्होंने जो है उग्रवादी नीतियों के आधार पर ब्रिटिशों का विरोध किया। ब्रिटिश शासन द्वारा राष्ट्रीय आंदोलन के क्रूर दमन के कारण कुछ देशभक्तों ने स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए सशस्त्र क्रांति का मार्ग अपनाया था। क्रांतिकारी शीघ्र परिणाम के इच्छुक थे। बंगाल, पंजाब और महाराष्ट्र में क्रांतिकारी आंदोलन ने गति प्राप्त की। इनका मानना था कि क्रांति से ही देश को आज़ाद कराया जा सकता है, अनुनय विनय प्रार्थना और अहिंसावादी नीतियों से नहीं। क्रांतिकारियों ने बंगाल में अनुशीलन समिति की स्थापना की। खुदीराम बोस, प्रफुल्ल चाकी और अरविंद घोष प्रमुख क्रांतिकारी थे। महाराष्ट्र के चापेकर भाइयों ने को भी इस प्रकार के आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका थी और इस आंदोलन को व्यापक बनाने के लिए क्रांतिकारी समाचार पत्रों का प्रकाशन भी शुरू किया गया। बंगाल में संध्या और युगांतर तथा महाराष्ट्र का काल ये प्रमुख क्रांतिकारी समाचार पत्र थे। इसी बीच आप जान लीजिए कि मार्ले मिंटो सुधार 1909 पारित हुआ और ये जो है हमारे जो है राष्ट्रीय आंदोलन के शुरुआती चरणों में ये बहुत ही महत्वपूर्ण जो है जो है कानून था। 1909 में ब्रिटिश सरकार ने भारतीयों को संतुष्ट करने के लिए नए सुधारों की घोषणा की। भारत में काउंसिल के सदस्यों की संख्या 16 से बढ़ाकर 60 कर दी गई। मुसलमानों के लिए सीट आरक्षित करके उनका पृथक निर्वाचन करने की व्यवस्था की गई, लेकिन इससे भारतीयों में असंतोष कम नहीं हुआ। सन 1911 में ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज पंचम जब दिल्ली आए तो उन्होंने बंग भंग को रद्द कर, यानी बंगाल विभाजन को रद्द करके पुनः बंगाल को एक करके कोलकाता के स्थान पर दिल्ली को यहाँ की राजधानी भी बना दिया, लेकिन इससे भी राष्ट्रवादी संतुष्ट नहीं हुए। दोस्तों, गदर पार्टी की क्रांतिकारी गतिविधियों में महत्वपूर्ण भूमिका रही। युद्ध काल में बंगाल, महाराष्ट्र और उत्तर भारत के अनेक क्षेत्रों में सशस्त्र राष्ट्रवादी विद्रोह की योजना तैयार होने लगी और ये वो दौर था जब प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था। भारत के बाहर अमेरिका और कनाडा में बसे भारतीय देशभक्तों ने 1913 में गदर पार्टी की स्थापना की और इस पार्टी के प्रमुख नेता लाला हरदयाल थे। इस दल के अन्य प्रमुख सदस्यों में रास बिहारी बोस, राजा महेंद्र प्रताप, बरकतुल्लाह, उबैद उल्लाह सिंधी, भगवान सिंह और सोहन सिंह भाखना सक्रिय थे। गदर पार्टी की ओर से एक सामाजिक पत्र गदर का प्रकाशन किया गया। उसके मुख्य पृष्ठ पर लिखा रहता था, अंग्रेजी राज का दुश्मन। होम रूल आंदोलन की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रही। दोस्तों 1914 में प्रथम विश्व युद्ध आरंभ हुआ था। इंग्लैंड ने युद्ध में लड़ने के लिए भारतीय जनता और भारतीय साधनों का पूर्ण उपयोग किया। भारतीयों को बहुत बड़ी संख्या में सेना में भर्ती किया गया। ब्रिटिश सरकार ने करोड़ों रुपए भारत से ले जाकर युद्ध में खर्च किए। युद्धकाल में भारत के कुछ राष्ट्रीय नेता इंग्लैंड की मदद करने के पक्ष में थे। वे आशा करते थे कि इस मदद के बदले इंग्लैंड की सरकार भारत को स्वशासन के दिशा में कुछ सुविधाएँ देगी। कुछ भारतीय नेता युद्ध के दौरान इंग्लैंड पर दबाव डालना चाहते थे, जिससे स्वशासन के विषय में जल्दी घोषणा कर दी जाए और ब्रिटिश सरकार ने युद्ध बंद होने के बाद कांग्रेस की मांगों को पूरा करने का आश्वासन दिया था। इसी आधार पर भारतीयों ने विश्व युद्ध में ब्रिटिश सरकार की सहायता की, लेकिन विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद अंग्रेज अपनी जो उनकी नीति थी, जो नियति थी, उन्होंने नियत जो था उनका, वो अपने वादे से मुकर गए। 1916 तक आते आते कांग्रेस के दोनों नरम और गलम दलों में दूसरी ओर कांग्रेस और मुस्लिम लीग में समझौता हो गया और इसी समय श्रीमती एनी बेसेंट और लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने होम रूल आंदोलन प्रारंभ किया और होम रूल आंदोलन ने ही सबसे पहले भारत में भारतीयों के द्वारा या हमको अपने द्वारा ही शासित होना था, होना है, इस तरह की चीज़ें आई थीं। और भी जानना है तो कुछ तथ्य हैं कि सन अठारह सौ पंचानवे और 1905 में एक छोटे एशियाई देश जापान ने बड़े देश चीन और पश्चिमी देश रूस को युद्ध में हराया। इन देशों की हार ने ये बता दिया कि सिर्फ बड़े देश और पश्चिमी देशों का शक्ति में एकाधिकार नहीं है और उनकी इस हार ने गरम दल की सोच को काफ़ी प्रभावित किया। सन 1914 में प्रथम विश्व युद्ध आरंभ हुआ। इसमें इंग्लैंड, फ्रांस, इटली, रूस और जापान देश थे। अमेरिका की बाद अमेरिका भी बाद में इंग्लैंड और उसके पक्ष वाले देशों की ओर से युद्ध में शामिल हो गया था। अब आइए इस अध्याय, जो कि आठवीं कक्षा का अध्याय आठ है, भारत में राष्ट्रवाद का उदय और विकास, इसमें संबंधित जो शब्दावली है उनको देख लेते हैं। होम रूल आंदोलन क्या था? तो होम रूल आंदोलन ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन रहते हुए संवैधानिक तरीके से होम रूल यानी स्वशासन प्राप्ति के लिए चलाया जाने वाला आंदोलन था और आधिपत्य या हेजमनी किसी के द्वारा किया जाने वाला शासन, इसको आधिपत्य कहा जाता है। अब आइए लास्ट में इस अध्याय से संबंधित अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? तो ये 1885 में हुआ था। वंदे मातरम गीत के रचयिता कौन थे? बंकिम चंद्र चटर्जी, जो इनके उपन्यास आनंद मठ से लिया गया है।
और अब देखिए अति लघुत्तरीय प्रश्नों में कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना में अग्रणी भूमिका किस अधिकारी की रही थी? तो ये ब्रिटिश सेना के रिटायर्ड अधिकारी थे A O Hume, Allan Octavian Hume. स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, हम इसे लेकर रहेंगे, तो ये बाल गंगाधर तिलक का कथन है। भारतीय मूल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना किस सन में हुई? तो 1906 में ढाका में। लघुत्तरीय प्रश्नों पर आते हैं कि कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में घोषित किए गए उद्देश्य, तो देश के विभिन्न भागों के राजनीतिक और सामाजिक नेताओं को एकजुट करना, भारतीयों में राष्ट्रीय एकता की भावना विकसित करना, राजनीतिक और सार्वजनिक प्रश्नों पर अपने विचार अभिव्यक्त करना, ये कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन के उद्देश्य थे। कांग्रेस की कौन सी दो विचारधाराएँ थीं? तो कांग्रेस की दो विचारधाराएँ नरम दल और गरम दल था। नरम दल के नेता जो है शांतिपूर्ण और वैधानिक ढंग से देश की आवश्यकताओं को पूरा करना चाहते थे। उनका विश्वास था कि जनमत को उभारा जाए, प्रार्थना पत्रों, सभाओं, प्रस्तावों और भाषणों के द्वारा जनता की मांग को शासन तक पहुंचाया जाए तो धीरे धीरे करके हमारी मांगें मान लेंगे। लेकिन दूसरा गरम दल था, इसका मानना था कि प्रार्थना अनुनय विनय से सरकार नहीं मानने वाली है और ये लोग अंग्रेज सरकार से जो है उग्र विरोध के द्वारा अपनी मांगे पूरी कराना चाहते थे। इसमें लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और बिपिन चंद्र पाल का नाम महत्वपूर्ण है। और बंकिम चंद्र चटर्जी के गीत वंदे मातरम ने भारतवासियों में मातृभूमि के प्रति देशभक्ति की भावना उदय की थी। होम रूल आंदोलन से आप क्या समझते हैं? तो 1914 में प्रथम विश्व युद्ध आरंभ हुआ। इंग्लैंड ने युद्ध लड़ने के लिए भारतीय जनता और भारतीय साधनों का उपयोग किया। भारतीयों को बहुत बड़ी संख्या में सेना में भर्ती भी किया गया। ब्रिटिश सरकार ने करोड़ों रुपए भारत से ले जाकर युद्ध में खर्च किए। ब्रिटिश सरकार ने युद्ध बंद होने के बाद कांग्रेस की मांगों को पूरा करने का आश्वासन दिया और इसी आधार पर भारतीयों ने विश्व युद्ध में ब्रिटिश सरकार की सहायता भी की थी। लेकिन विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद अंग्रेज अपने वादे से मुकर गए। 1916 ईस्वी आते आते कांग्रेस के दोनों नरम और गरम दलों और दूसरी ओर कांग्रेस और मुस्लिम लीग में समझौता हो गया और एनी बेसेंट और लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने होम रूल आंदोलन चलाया था। लास्ट क्वेश्चन लॉन्ग आंसर है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब और क्यों हुई थी? तो इसको आप लिखेंगे, इसमें कौन कौन सी चीज़ें शामिल करेंगे? तो इसमें आप बताएंगे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 को जो है एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने किया था। और देखिए इसमें क्या है, कब और क्यों हुई थी? तो कई प्रकार के कारण उत्तरदायी रहे। भारतीयों की एकजुटता, भारतीयों ने अपनी दशा सुधारने के लिए भारतवासियों ने प्रयास किया। मध्यम वर्ग के प्रबुद्ध लोगों ने इसके खिलाफ आवाज़ उठाया और लोगों ने कई क्षेत्रों में विभिन्न संस्थाओं का गठन किया और अंत में विवश होकर भारतीय नेताओं ने अपनी समस्याओं के हल के लिए राष्ट्रीय स्तर पर कोई सी संस्था बनाने की बात समझने लगे, सोचने लगे और ए हो, ए ओ ह्यूम नामक अंग्रेज ने इनकी भावनाओं को मूर्त रूप देने के लिए प्रयास किया और 28 दिसंबर 1885 को देश के विभिन्न भागों से आए हुए गणमान्य व्यक्तियों के सहयोग से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जन्म हुआ था। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो, बहुत ही महत्वपूर्ण। ये यूपी बोर्ड के आठवीं कक्षा की पुस्तक भारत में राष्ट्रवाद का उदय और विकास था। इसमें हमने अध्याय के साथ उन प्रश्नों को सॉल्व किया जो आठवीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए उपयोगी होंगे। तो आप इन प्रश्नों को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। इसमें बहुत ही शॉर्ट में भारत में राष्ट्रवाद के उदय के कारण और प्रभाव तथा उनके विकास को दर्शाया गया है। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।